और मैच्योरिटी वैल्यू की बात करें तो चौरासी लाख साठ हजार सात सौ अट्ठासी रुपये। PPF account में यदि हम पैसे को डिपॉजिट करेंगे तो कितने साल के लिए करना होता है। जय हिंद फ्रेंड्स, मैं हूं मनोज और आप देख रहे हैं Gamdar Edu. Gamdar Edu में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो का टॉपिक है post office PPF account, नया नियम होगा लागू 2024, अब मिलेंगे चौरासी लाख रुपए। ये चौरासी लाख रुपए आप PPF account से कैसे ले सकते हो या फिर किस प्रकार से आप इन्वेस्टमेंट करो जो कि आप 15 साल बाद चौरासी लाख रुपए आप बना सकते हो। बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट प्लानिंग है, आप इस वीडियो में बने रहो और पूरी वीडियो को ध्यान से देखो। और यदि इस वीडियो से लेकर अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना, ताकि उस कमेंट को मैं नेक्स्ट वीडियो में ले पाऊँ और उस क्वेश्चन का जवाब भी आपको दे पाऊँ। PPF का नया नियम, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो ये PPF जो वर्ड है इसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, तो इसका पूरा जो नाम है वो है पब्लिक प्रोविडेंट फंड। यानी कि ये जो हमारा पैसा जो इन्वेस्ट होता है ये पब्लिक प्रोविडेंट फंड में जाता है, यानी कि सरकार इस पे इस पैसे को उधार लेके सरकार अपने कुछ कामों में लगा देते हैं इस पैसे को, और उसी पर आपको क्या है ब्याज मिलता रहता है। यदि हम इसमें इंटरेस्ट रेट की बात करें प्रेजेंट में, यानी कि 1 जनवरी 2024 से, तो 7.1% का इसका इंटरेस्ट रेट है जो कि कंपाउंडेड है। और ये कंपाउंडेड का मतलब क्या होता है, चक्रवर्ती ब्याज, यानी कि ब्याज के ऊपर आपको ब्याज मिलता रहेगा। जैसे कि आप लोगों को बहुत सारा डाउट होता था कि सर PPF account में यदि हम पैसे को डिपॉजिट करेंगे तो कितने साल के लिए करना होता है, हम एक बार कर सकते हैं क्या, तो हमें अकाउंट मेंटेन के लिए क्या करना होगा। PPF account जब आप ओपन करवाते हैं तो वो 15 साल के लिए आपका ओपन होता है और इसका जो मिनिमम डिपॉजिट लिमिट है वो है आपका पाँच सौ रुपये। ये जो पाँच सौ रुपये आपको जो डिपॉजिट करना है आपको अकाउंट को मेंटेनेंस रखने के लिए, यानी कि आपका अकाउंट डिफ़ॉल्ट में ना जाए, तो इसलिए पूरे साल के अंदर पाँच सौ रुपये डिपॉजिट करना अनिवार्य है, यानी कि कंपलसरी है यदि आप अपना अकाउंट को बंद नहीं करवाना चाहते हैं। और मैक्सिमम लिमिट की बात करें तो डेढ़ लाख रुपए है, यानी कि PPF account में पूरे साल के अंदर डेढ़ लाख रुपए से आप ज़्यादा जमा नहीं कर सकते हैं। याद रखिएगा पूरे फाइनेंशियल ईयर के अंदर। इस पैसे को आप डिपॉजिट किस प्रकार से कर सकते हैं, पूरे साल के अंदर आप लमसम भी कर सकते हैं। हो सकता है कि पूरे साल के अंदर आपके पास एक लाख रुपए ही हो पाए तो आप एक लाख रुपए डिपॉजिट कर सकते हैं। हो पाए कि पूरे साल के अंदर आपके पास पाँच सौ रुपये ही हो डिपॉजिट करने के लिए, तो पूरे साल के अंदर आप पाँच सौ रुपये ही डिपॉजिट कर सकते हैं, लेकिन उससे कम नहीं कर सकते हैं और डेढ़ लाख रुपए से आप ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। अकाउंट को मेंटेनेंस रखने के लिए आपको पाँच सौ रुपये जमा करना कंपलसरी है। ये पैसा आप इंस्टॉलमेंट में भी जमा कर सकते हैं, यानी कि किस्त में ईएमआई के तरह भी आप इसमें जमा करा सकते हैं पूरे पाँच साल के अंदर। यानी कि डेढ़ लाख को आप डिवाइड कर दीजिए बारह से, जो कि बारह हज़ार पाँच सौ रुपये आएगा। चाहे फिर एक लाख रुपये जमा करना हो, साठ हज़ार रुपये ही जमा करना हो, तो उसको आप इंस्टॉलमेंट में भी जमा कर सकते हैं।
अब जान लेते हैं कि ये जो ppf account है ये कौन-कौन व्यक्ति खुलवा सकता है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा डाउट है कि बहुत लोगों के मन में एक सवाल आता है कि क्या ppf account जो है क्या post office में ही खुलता है, क्या सिर्फ ये बैंक में ही खुलता है? तो ये दोनों जगह में खुलता है, बशर्ते आपको ये ध्यान देना है कि कहाँ-कहाँ अवेलेबल है, तो वो आप वहाँ पे जाके ओपन करवा सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि कौन-कौन व्यक्ति ओपन करवा सकते हैं, क्या टर्म और कंडीशन है। देखिए, भारत का नागरिक होना चाहिए और उनकी जो उम्र है 18 साल प्लस होना चाहिए। यदि किसी कारणवश 18 साल प्लस नहीं है तो उस कंडीशन में माता-पिता द्वारा यह अकाउंट ओपन करवाया जाएगा, जैसे माइनर के कंडीशन में कि छोटा बच्चा हो, अगर शारीरिक कोई भी समस्या हो तो उस कंडीशन में उनके माता-पिता द्वारा या फिर पेरेंट्स या जो गार्जियन होते हैं उनके द्वारा ppf account के तहत अकाउंट खोला जाएगा। एक जो शब्द है प्रीमेच्योर क्लोज, यानी कि क्या ये ppf account जो है उसको हम समय से पहले बंद करवा सकते हैं? तो इसका आंसर है कि बिल्कुल समय से पहले हम इसको क्लोज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि आप क्लोज कब कर सकते हैं, लेकिन 5 साल बाद, यानी कि ppf account आज की डेट पे यदि आप ओपन करते हो तो आज को लेके 5 साल आपको वेट करना है, उसके बाद ही आप इसको क्लोज कर पाओगे। और क्लोज करने का भी कुछ टर्म और कंडीशन है, इसको याद रखिएगा कि देखिए कोई बड़ी बीमारी होने पर तभी आप इसको बंद करा सकते हैं, या फिर ट्वेल्थ के बाद यदि आप हायर एजुकेशन के लिए जाते हैं, higher education in the sense कि कोई कॉलेज की पढ़ाई कर रहे हो, कोई कोर्स कर रहे हो या विदेश जा रहे हो या फिर विदेश शिफ्ट होने पर, तब भी आप इस ppf account को क्लोज करवा सकते हैं, यानी कि समय से पहले इसको आप बंद करवा सकते हैं। याद रखिएगा, बंद करते समय यदि समय से पहले आप करा रहे हो तो उस कंडीशन में 1% जो है इंटरेस्ट रेट आपका डिडक्ट होके ही आपको पैसा मिलेगा। अब यहाँ पे कुछ चीजें हम देखने वाले हैं और यहाँ से वीडियो को आप ध्यान से समझना और समझने की पूरी कोशिश करना, क्योंकि यहाँ पे आपको काफी सारा हेल्प मिलने वाली है। देखिए, PPF account versus mutual fund calculation, यहाँ पे दो कैलकुलेशन है, इसको आपको बारीकी से देखना है, फिर आपको डिफरेंट समझ में आएगा, अंतर समझ में आएगा कि इन दोनों में डिफरेंट क्या है। देखिए, और यह भी बताऊंगा कि म्यूचुअल फंड क्या होता है। यदि हम ईयरली ppf account scheme के तहत 1.5 लाख रुपए यदि हम डिपॉजिट करते हैं अपने टैक्स को बचाने के लिए या टैक्स में रिबेट पाने के लिए, तो टाइम पीरियड मान के चलते हैं 15 साल। जैसे कि ppf account में 15 साल के लिए पैसा जमा होता है, यानी कि 15 साल बाद ही आपको मैच्योरिटी मिल सकती है। यदि हम रेट ऑफ इंटरेस्ट मान के चलते हैं तो ppf account में स्कीम में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी दिया जा रहा है 7.1%, ये हो सकता है थोड़ा बढ़े, हो सकता है थोड़ा घटे, यानी कि जैसे घटेगा तो आपको घटके ही इंटरेस्ट रेट मिलेगा, बढ़ेगा तो आपको बढ़कर ही मिलेगा, तो इसमें ऊपर नीचे थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। देखिए, टोटल इन्वेस्ट अमाउंट आपका होगा 15 साल के अंदर 22,50,000 रुपये, इस अमाउंट का भी ध्यान रखना आप। और टोटल इंटरेस्ट जो आपको मिलेगा 15 साल बाद वो कितना मिलेगा, अठारह लाख अठारह हजार दो सौ नौ रुपये। और मैच्योरिटी वैल्यू की बात करें तो इस जगह से आप मैच्योरिटी वैल्यू देख सकते हो चालीस लाख अड़सठ हजार दो सौ नौ रुपये।
अब यहाँ पे थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कि यदि आप थोड़ा बहुत रिस्क ले लेते हैं, यदि आप म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट करते हैं और रिस्क ले लेते हैं, हालांकि 15 साल बाद रिस्क जो है वो बहुत कम हो जाता है, यानी कि 15 साल यदि आप लंबे समय के लिए करते हैं तो डरने की कोई बात नहीं होती है। और यदि करने के बाद तो हम यहाँ पे देखेंगे कि म्यूचुअल फंड में बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ हम जमा करेंगे और पर मंथ जमा करने के बाद 15 साल के लिए करेंगे, क्योंकि ppf account में भी हम 15 साल के लिए जमा कर रहे थे तो यहाँ पे भी 15 साल के लिए करेंगे। और यहाँ पे एनुअल जो रिटर्न है, एक्सपेक्टेड रिटर्न हम मान के चलते हैं कि 15%। बहुत सारे ऐसे म्यूचुअल फंड है जो कि पास्ट में देखा गया है उनका परफॉर्मेंस 15%, 16%, 17% या 20-22% का भी रिटर्न दिया हुआ है, या खराब से खराब यदि आपको 13%, 12% भी मिल जाता है तो तब भी ppf स्कीम से आपको बढ़िया यहाँ पे रिटर्न मिल सकता है। देखिएगा, जैसे ppf account में आपने बाईस लाख पचास हजार रुपये डिपॉजिट किया था, सेम इसमें भी आपका बाईस लाख पचास हजार रुपये डिपॉजिट होगा। और मैच्योरिटी वैल्यू की बात करें तो चौरासी लाख साठ हजार सात सौ अट्ठासी रुपये, बट वहां पे जो आपका ppf account से आपको मैच्योरिटी जो वैल्यू मिल रही थी वो कितना मिल रहा था, यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं, चालीस लाख अड़सठ हजार दो सौ नौ रुपये। तो यहां से आपको डिफरेंट समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे कुछ बातों को आपको याद रखना है या नोट कर लेना है। यदि आप म्यूचुअल फंड में पैसे को आप इन्वेस्ट करते हैं तो इसमें आपको टैक्स का बेनिफिट नहीं मिलता है, लेकिन यदि म्यूचुअल फंड ELSS वाले अगर म्यूचुअल फंड में पैसे को आप इन्वेस्ट करते हैं तो उस कंडीशन में आप टैक्स में बेनिफिट पा सकते हैं। लेकिन 3 साल के लिए यहाँ पे लॉक इन पीरियड हो जाता है, 3 साल के बाद ही आप पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं, रिडीम कर सकते हैं। अब म्यूचुअल फंड क्या होता है तो इस चैनल में बहुत सारी वीडियोस है, उन वीडियो को जाके आप देख सकते हो और समझ सकते हो कि आखिर म्यूचुअल फंड क्या होता है, इसमें हम पैसे को कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और इससे हम SWP कैसे ले सकते हैं, SIP कर सक-, कैसे कर सकते हैं, लमसम कैसे कर सकते हैं। बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, तो उन वीडियो को जाके आप जरूर देखना। देखिए ppf account के अंदर यदि हम पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो 1.5 लाख यानी कि 1.5 लाख रुपए तक टैक्स में हमें रिबेट मिलता है, जो कि सेक्शन 80C के तहत बताया गया हुआ है। देखिए म्यूचुअल फंड के बारे में और अधिक जानकारी के लिए चैनल को आप जरूर विजिट करिए और वीडियो जरूर देखिए। 100 रुपए से आप SIP चालू कर सकते हैं, लमसम चालू कर सकते हैं या फिर SWP चालू कर सकते हैं। देखिए सिर्फ 100 रुपए से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बेस्ट एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, तो वहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड करके केवाईसी कंप्लीट करके आप अपने नाम से म्यूचुअल फंड में पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। यदि एप्लीकेशन से रिलेटेड या फिर इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रही हो तो ये मेरा नंबर है seven nine eight triple two zero seven two one, इस पे आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपना एक प्यारा सा लाइक करना। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें और बेल आइकन के बगल में जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि नए नए वीडियो का जो नोटिफिकेशन है आप तक मिस ना हो। और यह वीडियो अपने दोस्तों को, अपने परिवारजनों को जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।